नमस्कार, Zee Business की खास पेशकश रिपोर्ट कार्ड मुनाफे का गार्ड में स्वागत है। आपके साथ मैं हूं नेहा आनंद। चौथी तिमाही के नतीजों का सीजन हो चुका है खत्म, लेकिन इस बार कौन सी हैं वो कंपनियां जिन्होंने दिखाया है दम, आज इस पर हम करेंगे बात। हमारे साथ एक बेहद खास मेहमान भी जुड़ने वाले हैं जो इन कंपनियों का रिपोर्ट कार्ड तैयार करेंगे और बताएंगे आगे इनकी चाल कैसी रहेगी और आपको क्या करना है, और ये भी बताएंगे सब आपको डिटेल में। तो चलिए शुरू करते हैं रिपोर्ट कार्ड मुनाफे का गार्ड। तो इस खास शो को और ज्यादा खास बनाने के लिए हमारी पूरी रिसर्च की टीम जुड़ चुकी है। मेरे साथ हैं आशीष, वरुण और कुशल, जो आपको बताएंगे एक एक करके कि कौन सी हैं वो टॉप टेन कंपनियां जिन्होंने मार्च तिमाही में दम दिखाया है। साथ ही सेठी फिनमार्ट के एमडी विकास सेठी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जो बताएंगे कि आगे इन शेयरों की चाल कैसी रहने वाली है। तो वेलकम जेंटलमैन, शुरुआत करते हैं हम वरुण से। वरुण, सबका चहेता, सबको परेशान करने वाला स्टॉक आईटीसी, वहां से शुरुआत करते हैं, बताइए कैसा प्रदर्शन रहा है और कैसी रिपोर्ट कार्ड है, आगे हम जानेंगे।
हम्म। <laughs> राइट। हम्म। डेफिनेटली ना, तो सबसे बड़ी दिक्कत की बात तो इस बार एफएमसीजी कंपनीज के साथ ही थी।
करेक्ट,
सब कह रहे थे कि रॉ मटेरियल के कॉस्ट बढ़ गए हैं, ये बेच नहीं पा रहे हैं, रूरल एरियाज में दिक्कत है, तो हाँ ये खराबी आने वाले, सबने मान ही लिया था खराबी आने वाले हैं, लेकिन वो बोलते हैं ना कि कभी कभी जो ऐसे कारोबार रहते हैं जो कभी नहीं चलते वो ऐसे टाइम पे चल जाते हैं, और वो है सिगरेट।
हम मान के चल रहे थे कि नंबर्स अच्छे नहीं रहेंगे। हाँ, black horse, dark horse, dark horse.
हाँ ये वही है <laughs> ब्लैक हॉर्स। तो सिगरेट का कारोबार आप देखिए, क्योंकि आप लगातार कह रहे थे कि एफएमसीजी में प्रॉब्लम ये है कि you know input cost बढ़ गया, आप सिगरेट के लिए कौन सा इनपुट कॉस्ट बढ़ा है?
हाँ
जो बढ़ना है वो एक्साइज बढ़ना है, और वो पहले से बढ़ गया था, उस पर इन्होंने दाम भी बढ़ा दिए थे, तो जाहिर सी बात है इसका बड़ा फायदा जो इस कंपनी को मिला। सिगरेट के वॉल्यूम्स भी देखिए, काफ़ी सारे लोग अब काफ़ी सारी रिपोर्ट्स ये कह रहे हैं कि सिगरेट के वॉल्यूम जो वो ऑलरेडी प्री कोविड लेवल पे पहुंच चुके हैं और इस बार आपको और भी बेहतर प्रदर्शन वहाँ देखने मिल सकता है। कंपनी के मार्जिन में बढ़ोतरी हुई है और सिर्फ देखिए कंपनी के बाकी सेगमेंट्स में, आप सिगरेट सेगमेंट्स में तो अच्छे खासे बढ़ोतरी हुई है, लेकिन बाकी सेगमेंट्स में भी अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई है। एफएमसीजी कारोबार देखिए कंपनी का, वहाँ पे कंपनी ने बेहतर प्रदर्शन किया है। होटल कारोबार जहाँ पे सबसे ज़्यादा दिक्कतें थी वहाँ पे भी कंपनी का प्रदर्शन जो है काफ़ी बेहतर रहा है। तो हर एक सेक्टर में कंपनी का जो प्रदर्शन है वो काफ़ी बेहतर रहा है। इसके लिए रेवेन्यूज में अच्छी खासी बढ़ोतरी और मार्जिन जहाँ पे पूरे एफएमसीजी स्पेस के गिरे थे वहाँ पे आईटीसी के मार्जिन में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने मिली, मुनाफे में भी बढ़ोतरी देखने मिली। तो हर सेगमेंट से बेहतर प्रदर्शन और शायद जिस जो किसी ने नहीं सोचा था, एक ऐसी एफएमसीजी कंपनी जो कि परेशान हो रही थी उसने इस बार काफ़ी बेहतर प्रदर्शन किया और उसके बाद ब्रोकरेज हाउसेस ने अपने टारगेट भी अब बढ़ाना शुरू कर दिया इस काउंटर पे।
हम्म ओके, तो कभी कभी बैक बेंचर्स हैं वो भी परफॉर्म कर ही जाते हैं।
हाँ सही बात है।
<laughs> ओके, सेठी सर हमारे साथ है। सर गुड मॉर्निंग, बहुत स्वागत है। सर बताइए, अब आप आईटीसी के जो नंबर्स आए हैं, जैसा प्रदर्शन है, उसे कैसे रैंक करेंगे और आगे क्या किया जाए?
हाँ, गुड मॉर्निंग नेहा। बहुत ही दमदार नतीजे आए और खास करके ऐसे माहौल में जब माना जा रहा था कि हर एक बिजनेस पे मार्जिन का प्रेशर रहेगा, जो कि हमने बाकी सब बिजनेसेस में देखा भी है, और खास करके एफएमसीजी बिजनेस जहाँ पे कमोडिटी प्राइसेस बढ़े हैं तो उसका एक नेगेटिव इंपैक्ट होना था, बट इस कंपनी ने कमाल के नतीजे पेश किए, जिसका मेजर कारण था एक तो प्राइस हाइक ली इन्होंने अपने प्रोडक्ट्स में और दूसरा कुछ कुछ कॉस्ट इन्होंने चैनल पार्टनर्स के ऊपर भी डाल दिए, तो उसका और बाकी जो इनके दूसरे सेक्टर्स है, दूसरे सेगमेंट्स है, जैसे पेपर है, वहां पे प्राइसेस बहुत ही बड़े हैं, उसका फायदा मिला। होटल्स में वापस से जो रीओपनिंग के बाद चलने लगे उसका फायदा मिला। ऑल इन ऑल बेहतरीन नतीजे, और मुझे लगता है इन नतीजों के बाद इन लेवल्स पे भी इस स्टॉक को होल्ड तो करना ही है, बाकी कोई भी बाजार की गिरावट में स्टॉक नीचे आता तो खरीदारी करनी चाहिए। मेरा इसमें आने वाले 9 से 12 महीने का टारगेट साढ़े तीन सौ रुपए का।
Point taken. चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब एक ऑटो मेजर की बात करते हैं। इंटरेस्टिंगली ऑटो स्पेस में भी बहुत ज्यादा उम्मीदें नहीं थी कुशल, राइट? लेकिन अशोक लेलैंड इसने अच्छा प्रदर्शन दिखाया है, तो क्या डिटेल्स रहे हैं Q4 नंबर्स के?
बिल्कुल नेहा, इनफैक्ट पिछले दो तीन दिनों से आप देखिए लगातार सभी एनालिस्ट के रेडार पर अशोक लेलैंड आता हुआ नजर आ रहा है और क्यों ना हो, आप देखिए जिस तरह से मई महीने में इनकी बिक्री आंकड़े आए हैं वो सिर्फ केवल मई महीने में नहीं, आप देखिए पूरे जनवरी से लेकर अब तक लगातार यहाँ पर जनवरी से मार्च इन पर्टिकुलर यहाँ पर वॉल्यूम ग्रोथ आपको आती हुई दिखी है।
करेक्ट।
इनफैक्ट जिस तरह से बिक्री आंकड़े आ रहे हैं इनके वो काफ़ी शानदार रहे हैं और तिमाही दर तिमाही सालाना आधार पर यहाँ पर कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया। इनफैक्ट नंबर्स वाइज भी मार्जिन कंपनी के इंप्रूव होके आते हुए दिख रहे हैं, जबकि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जिस तरह की कमोडिटी इन्फ्लेशन हुई है उस वजह से तमाम जितनी भी ऑटो कंपनियां हैं वो मार्जिन की मार झेलेंगी, पर उसके मुकाबले आप देखिए नौ परसेंट के मार्जिन इस बार क्लॉक इन किए हैं, साढ़े सात परसेंट की मार्जिन पिछले साल के मुकाबले, और हमारा अनुमान केवल सेवन पॉइंट टू परसेंट का था। इनफैक्ट एक्सपोर्ट्स और एलसीवी यहाँ पर अब कंपनी का बड़ा फोकस बढ़ता हुआ जा रहा है और खासकर डिफेंस सेगमेंट पर कंपनी का क्लियरली यहाँ पर इनकी जो पकड़ है वो मजबूत हो रही है। तो हर एक फ्रंट पर कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है और प्रोडक्ट लॉन्चेस भी कंपनी ने किए हैं। इनफैक्ट कल भी इन्होंने जो प्रोडक्ट लॉन्च किया था यहाँ पर A V T R two six two zero इन्होंने जो लॉन्च किया था एट व्हीलर ट्रक, वो कहीं ना कहीं अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इनकरेजिंग है। तो हर एक फ्रंट पर कंपनी अच्छा प्रदर्शन कर रही है, नए सेगमेंट्स में एंटर कर रही है और इसी वजह से अशोक लेलैंड आपके रेडार पर रहना चाहिए।
ओके, अशोक लेलैंड रहना चाहिए आपके रेडार पर, लेकिन पहले सेठी सर से जान लेते हैं कि वो इसे कितना स्कोर करेंगे और आगे की क्या रणनीति होगी। सेठी सर?
नहीं, बिल्कुल नेहा, इसके भी नतीजे बेहद ही दमदार थे और contrary to market expectations margin में बढ़ोतरी दर्ज करी कंपनी ने, जिसका मुख्य कारण जैसे आ, आ, कुशल ने बताया भी कि जो इनका वॉल्यूम में एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली और उसका फायदा हायर ऑपरेटिंग लेवरेज का फायदा मिला है कंपनी को, और उसके अलावा जो प्राइस हाइक्स लिए हैं उसका भी एक फायदा देखने को मिला। तो all in all good set of numbers, और मेरी राय में इसको भी गिरावट में खरीदना चाहिए। एक सौ पचहत्तर के मेरे टारगेट है इसके बारह, बारह महीने के।
Point taken. चलिए अब हम अपने तीसरे परफॉर्मर की तरफ बढ़ते हैं और वो है मॉइल।
बताइए आशीष, क्या डिटेल्स हैं उसकी, कैसा प्रदर्शन दिखाया चौथी तिमाही में?
नेहा देखिए, आप मेटल स्पेस को काफ़ी क्लोजली ट्रैक करते हैं और इस बार नतीजे ज़्यादातर मेटल और माइनिंग स्पेस में कमजोरी देखने को मिले, लेकिन इस कंपनी में देखें क्योंकि कीमतें बढ़ाई, मैंगनीज ओर की कीमतें जो उन्होंने बढ़ाई, शिपमेंट्स बढ़े, इसका सीधा फायदा देखने को मिला।
हम्म।
टॉप लाइन से लेकर बॉटम लाइन तक आपको काफ़ी बढ़िया देख, बढ़त देखने को मिली और क्योंकि वॉल्यूम में इजाफा है तो ओवरऑल अगर आप देखें तो जो नतीजे थे वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिले थे। और ख़ास बात है मार्जिन, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कीमतें बढ़ाई थी, साथ में शिपमेंट्स भी बढ़े, बिक्री भी बढ़ी है, तो आपको सीधा असर देखने को मिलता है कंपनी के आंकड़ों पर और 35% से मार्जिन बढ़कर सीधे सीधे 46% हो गए और इसी के चलते देखें माना जा रहा है कि जो नतीजे आए थे काफ़ी बढ़िया।
ओके, तो गुड सेट ऑफ नंबर्स, लेकिन सेठी सर की राय ले लेते हैं। सेठी सर, क्या लगता है, अब तक तो प्रदर्शन आ गया, सरप्राइजिंगली अच्छा प्रदर्शन दिखाया है, लेकिन गोइंग फॉरवर्ड जिस तरह से कमोडिटी मार्केट का रुख है, महंगाई को लेकर अभी भी चिंता है, आ, क्या लगता है आगे भी ये कंपनी परफॉर्म करेगी, क्या सलाह होगी?
हाँ देखिए नेहा, जिस तरह से नतीजे नतीजे तो अच्छे थे और इसका मुख्य कारण जैसे अभी आशीष ने भी बताया कि एक तो इन्होंने जो प्राइस हाइक्स ली, जो प्राइस हाइक करी, जो आपके एक मैंगनीज ओर की, फिर वॉल्यूम ग्रोथ जो दर्ज किया उसका फायदा देखने को मिला और मेटल सेक्टर भी अब पिछले कुछ दिनों से वापस से एक पॉजिटिव अप ट्रेंड में है, तो मुझे लगता है इन लेवल्स पे इस स्टॉक को होल्ड करना चाहिए। मेरे इसमें 9 से 12 महीने के टारगेट है एक सौ नब्बे रुपए।
पॉइंट टेकन। चलिए, और हम कमोडिटी स्पेस से ही जुड़े कुछ और ऐसे stocks हैं जिनको ट्रैक कर रहे हैं और इंटरेस्टिंगली हम देख रहे हैं कि इस स्पेस में बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला भी है। इसी कड़ी में हम अब बात करेंगे एमआरपीएल और चेन्नई पेट्रो की। तो वरुण बताइए कैसे नंबर्स रहे हैं और क्या-क्या मेजर अनाउंसमेंट्स हुए थे?
ब्लेसिंग इन डिस्गाइज यही था इनके साथ तो, क्योंकि अगर आप देखते ना कोई भी नॉर्मल दिन होता तो शायद चेन्नई पेट्रो एमआरपीएल इतने अच्छे नतीजे कभी पेश ही नहीं करता।
हाँ, ओके, तो अब नॉर्मल दिन था इनके लिए, क्वार्टर।
ये एबनॉर्मल क्वार्टर था इनके लिए, इसके लिए कहीं ना कहीं वो जो टैक्स की बात की जा रही है विंडफॉल टैक्स, हालांकि वो नहीं लगेगा, वो बात अलग है, लेकिन इसी के लिए ये बातें की जा रही है क्योंकि आप इन कंपनियों के नतीजे देखिए किस तरह का बेहतर प्रदर्शन इन्होंने किया है।
हाँ हाँ राइट, हाँ
आप एमआरपीएल चेन्नई पेट्रो दोनों के नंबर्स देखिए, रेवेन्यूज 60-70% बढ़े हैं। इसके अलावा कंपनी के मार्जिन देखिए, जीआरएम्स देखिए कंपनियों के 14-14, 15-15 डॉलर के आसपास जीआरएम्स निकल के आए हैं। तो ये कहीं ना कहीं अपने आप में दिखाता है कि किस तरह का प्रदर्शन इन कंपनियों ने किया है। और जाहिर सी बात है कच्चे तेल में जो बढ़ोतरी हुई उसका एक फायदा मिला और साथ ही साथ इकोनॉमी जैसे ओपन अप हो रही है और आप देखिए जिस तरह से पेट्रोल डीजल एटीएफ की कहीं ना कहीं मांग बढ़ रही है, उसका भी बहुत बड़ा फायदा जो है इन कंपनियों को मिला। सिंगापुर जीआरएम देखिए वो करीब 17 से 18 डॉलर के आसपास पहुंच चुके थे। कच्चे तेल में जिस तरह का उछाल देखने मिला, इनफैक्ट मेरे ख्याल से पिछला क्वार्टर था तब कच्चे तेल ने अपना लाइफ हाई बनाया था एक सौ उनतीस डॉलर के आसपास का, उनचालीस डॉलर के आसपास का, तो उसका बड़ा फायदा जो है इन कंपनियों ने उठाया है। लेकिन एक दिक्कत की बात यह है कि कच्चा तेल काफ़ी वॉलेटाइल है और इन कंपनियों को क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखा जाता है। अब पिछले क्वार्टर में तो नतीजे अच्छे आ गए, लेकिन इस क्वार्टर में आएंगे क्या, ये बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और जैसे कि मैंने कहा ये वो कंपनियां हैं जो कि नॉर्मल टाइम्स में शायद इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं करती, अब वन ऑफ क्वार्टर था या ऐसा जारी रहेगा ये कहना काफ़ी मुश्किल है, सेठी साहब ही आपको बताएंगे।
हम्म। बिल्कुल, चलिए सेठी साहब, अब the ball is in your court, बताइए, क्योंकि क्लोजली एक कच्चे तेल से लिंक्ड है और अब कच्चे तेल ने पूरा सबको परेशान करके कंफ्यूज करके रखा है, तो क्या एहतियात बरती जाए, इन दोनों में क्या किया जाए?
नहीं, बिल्कुल वरुण ने बहुत ही अच्छे तरीके से इसको समाप्त किया है कि इस तिमाही के नतीजे को एक्स्ट्रापोलेट नहीं किया जा सकता, because ये एक एक्सेप्शनली गुड क्वार्टर था इन सब कंपनियों के लिए। जिस तरह से क्रूड के दाम बढ़े दुनिया भर में, उसका फायदा हुआ। फिर सिंगापुर के जो जीआरएम्स है वो काफी बढ़े हुए थे, उसका फायदा मिला। और तीसरी एक और बात ये, जो रशिया यूक्रेन के युद्ध के बाद दुनिया भर में रिफाइनिंग जो कैपेसिटी है उसकी शॉर्टेज हो गई, तो उसका भी एक बड़ा फायदा इन दोनों कंपनियों को देखने को मिला। तो इस तरह का परफॉर्मेंस रिपीट करना तो मुझे नहीं लगता पॉसिबल होगा, बट स्टिल जो भी रिजल्ट आया उसके लिहाज से मुझे लगता है इन लेवल्स पे होल्ड करना चाहिए। और मेरा एमआरपीएल में टारगेट है सौ रुपए का और चेन्नई पेट्रो में टारगेट है साढ़े तीन सौ रुपए का, तो इन लेवल्स पे होल्ड करने की सलाह।
ओके, चलिए हम यहाँ पे कमोडिटी स्पेस की जिक्र कर रहे हैं और एनर्जी स्पेस के लिहाज से देखा जाए तो विश्व भर के लिए ये बहुत ही चैलेंजिंग समय रहा है। टाटा पावर, अब आपने गेस कर ही लिया होगा, ये हमारे फोकस पर है। कुछ अच्छे सेट ऑफ नंबर्स देखने को मिले हैं, तो कैसे रहे हैं नंबर्स, क्या डिटेल रही है पूरी तिमाही की, बताएंगे कुशल।
बिल्कुल नेहा, देखिए पावर stocks जो है ना पिछले दो तीन महीनों से लगातार हमारे फोकस पे बने हुए हैं, क्योंकि हम देख ही रहे हैं कि हर महीने ये अपडेट आता है कि यहाँ पर पावर डिमांड भारत में बढ़ती हुई जा रही है और रिकॉर्ड स्तरों पर पावर डिमांड है, तो सप्लाई भी होनी चाहिए। और सप्लाई कहाँ से होगी? टाटा पावर जैसा दिग्गज प्लेयर जो है इसमें बड़ा रोल प्ले कर सकता है। मुंद्रा जो इनका प्लांट है वहाँ से सप्लाई बढ़ेंगी और साथ ही जिस तरह के यहाँ पर दाम बढ़ने के संकेत आ रहे हैं उससे आगे चलकर कंपनी की परफॉर्मेंस और ज़्यादा बेहतर हो सकती है। और ये सिर्फ एक वर्टिकल है, अब अगर आप दूसरे वर्टिकल्स को भी देखें तो जहाँ पर ये ईवी चार्जिंग इंफ्रा की हम बात कर रहे हैं वहाँ पर टाटा पावर की काफ़ी अहम भूमिका रह सकती है आगे आने वाले समय में। ऑलरेडी इन्होंने काफ़ी सारे चार्जिंग स्टेशंस लगा दिए हैं, बट डेफिनेटली जिस तरह से सरकार का पुश है और जो कंपनियां अब यहाँ पर बड़ा फोकस और बड़ी कैपेक्स लगा रही हैं ईवीज बनाने के लिए, उससे टाटा पावर को भी काफ़ी बड़ा फायदा होता हुआ दिखेगा। And renewable energy space, solar business जो है कंपनी का, वो काफ़ी दमदार प्रदर्शन करता हुआ दिख सकता है। तो बड़े-बड़े सेगमेंट्स जो आगे आने वाले फ्यूचर बन सकते हैं, उस वजह से आपको हो सकता है कि टाटा पावर आपके लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में आए।
हम्म।
बाकी तो सेठी साहब समझाएंगे हमें।
बिल्कुल, इनफैक्ट हम इस बारे में चर्चा भी कर रहे थे कि एनर्जी स्पेस को लेकर, पूरे कमोडिटी स्पेस को लेकर अब दुनिया भर के जो बड़े-बड़े निवेशक हैं और इन्वेस्टमेंट बैंकर्स हैं वो अब इस पे बेट करके चल रहे हैं, और वो भी महीनों या एक दो साल के लिहाज से नहीं, डेकेड्स के लिहाज से।
हम्म, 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 करेक्ट,
<laughs> सेठी सर, क्या आप इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? एंड ऑफ कोर्स बताइए टाटा पावर सर कैसा आगे प्रदर्शन रहेगा?
हाँ नहीं बिल्कुल नहीं, आप बहुत ही दमदार स्टॉक है और बाकी जैसे कुशल ने कहा ये कंपनी के नतीजे भी कमेंडेबल है, डिस्पाइट द फैक्ट कि कोयले की शॉर्टेज रही है, कोयले के दाम आसमान छू रहे हैं, फिर भी इस तरह का परफॉर्मेंस किया। और उसके जो कारण जैसे कुशल ने भी बताया कि एक तो पावर की डिमांड काफ़ी बड़ी है, हीट वेव है पूरे भारत में चारों तरफ, तो उसके कारण से भी डिमांड में बढ़ोतरी हुई है। उसके अलावा रिन्यूएबल एनर्जी पे जो इसका फोकस है उसके कारण से कॉस्ट कंट्रोल करने में इनको कुछ मदद मिली है। बाकी ऑल इन ऑल एक बेहतरीन स्टॉक है, निचले लेवल्स पे कई बार रिकमेंड किया हुआ, इन लेवल्स पे भी होल्ड करना है, कोई भी गिरावट में खरीदारी करनी है। दो सौ पिचहत्तर के मेरे इसके, इसमें बारह महीने के टारगेट।
ओके, चलिए, तो सेठी सर ने बताया यहाँ से कि गोइंग फॉरवर्ड टाटा पावर में किस तरह का प्रदर्शन दिख सकता है और कैसे टारगेट्स की एक्सपेक्टेशन है। 275 तक का भाव आने वाले साल भर में देखने को मिल सकता है, बने रहने की रिकमेंडेशन है। अगला स्टॉक जो हमारे रेडार पर है वो है बेयर क्रॉप। आशीष, आई सपोज आपके पास डिटेल्स है, जरा बताइए कैसा प्रदर्शन रहा है।
हम्म देखिए बहुत बढ़िया, शानदार, इससे बेहतर प्रदर्शन हो नहीं सकता क्योंकि मार्जिन आप देखिए दुगने हो गए, ग्यारह परसेंट से बढ़कर इक्कीस परसेंट, जहां पर इनपुट कॉस्ट सबको सता रहा है, इनके मार्जिन दुगने हो गए।
हम्म हम्म
और मुनाफे में भी देखें तो शानदार बढ़त थी, बासठ करोड़ से सीधा बढ़कर एक सौ तिरपन करोड़। इसके पीछे के दो कारण हैं। सबसे पहले देखिए इन्होंने भी प्राइस हाइक किया था और ग्रेजुअली इसे पास ऑन किया, इसके लिए अपने मार्जिन को ना कि सिर्फ सस्टेन कर पाए, यहाँ पर मार्जिन में बढ़ोतरी भी देखने को मिली। ऑपरेशनल एफिशिएंसी, इनके जो खर्च हैं, अन्य खर्च हैं, वो रिड्यूस होते हुए नजर आए। और साथ में तिमाही के दौरान दो प्रोडक्ट ऐसे इन्होंने लॉन्च किए जिनका रिस्पांस काफ़ी बढ़िया था मार्केट में, जिसके चलते नतीजे काफ़ी बढ़िया थे।
हम्म
अब देखिए आईएमडी का फोरकास्ट है कि मानसून इस बार अच्छा होगा और अगर मानसून बढ़िया हुआ तो हो सकता है कि आगे जाकर भी इनके जो तिमाही नतीजे हैं वो इसी तरीके से आपको दमदार नजर आए।
ओके, चलिए, और यहाँ पर तो अब खेती के सीजन की शुरुआत हो रही है, खरीफ के लिए कुछ अच्छे एस्टिमेट्स भी इनिशियल निकल कर आ रहे हैं। सेठी सर बताइए, आप आ, कितना बुलिश हैं या कितना होपफुल हैं इस स्टॉक को लेकर गोइंग फॉरवर्ड?
नेहा, ये भी एक बहुत ही दमदार कंपनी है और जैसे आशीष ने डिटेल में बताया, इस कंपनी के भी जो नतीजे हैं बहुत ही दमदार थे इस क्वार्टर के। और इसका मुख्य कारण था एक तो एग्री केमिकल्स के जो प्राइसेस है इंटरनेशनली भी काफ़ी बड़े हैं, काफ़ी बड़ी शॉर्टेज है, और जिसका कारण ये जो यूक्रेन रशिया के युद्ध के कारण कई प्लांट बंद भी हुए हैं और दूसरा सप्लाई चेन में जो डिसरप्शन हुआ है उसका भी एक फ़ायदा मिला है। तो ऑल इन ऑल एक बेहतरीन कंपनी और मैं इस सेक्टर पे बुलिश रहा हूँ, इसमें भी बिल्कुल होल्ड करना है और कोई भी गिरावट में खरीदारी करनी है। मेरा इसमें बारह महीने का टारगेट है छः हज़ार रुपये।
ठीक है, चलिए इसी नोट पर लेते हैं हम छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटेंगे। कुछ और ऐसे टॉप परफॉर्मर्स हैं जिनकी डिटेल्स रखेंगे आपके सामने and of course Sethi sir की राय भी आपको बताएंगे। छोटे से ब्रेक के बाद आते हैं।
Welcome back. Report card मुनाफे का गार्ड हमारी खास पेशकश में स्वागत है। हमने अभी तक आपको छह stocks के बारे में बताया जिनका दमदार चौथी तिमाही का प्रदर्शन रहा है और आगे भी इसमें दमखम जारी रहेगा। इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं और अब हमारा फोकस है गुजरात गैस की तरफ। चौथी तिमाही के नंबर्स रहे हैं अच्छे, क्यों, कैसे, क्या ऐलान हुआ बताएंगे वरुण।
डेफिनेटली नेहा, तो जब इस कंपनी के नतीजे आने वाले थे तो मैंने इस कंपनी के you know पोल बनाया था और सही बोलूँ तो बॉटम लाइन और मार्जिन के फ्रंट पे बहुत बड़ा बीट देखने मिला था।
हाँ। हम्म।
रेवेन्यूज में अगर आप देखेंगे तो गिरावट हुई कंपनी के रेवेन्यूज में, उतनी बढ़ोतरी हुई नहीं और गिरावट का कारण बेसिकली ये था कि देखिए सीएनजी के वॉल्यूम्स में तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पीएनजी के थोड़े बहुत वॉल्यूम्स में दिक्कतें थी, उसके कारण रेवेन्यूज में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत गिरावट आई है।
अच्छा।
हालांकि लोगों को अनुमान था कि शायद कंपनी के ओवरऑल रेवेन्यूज में गिरावट होगी और अनुमान ज़्यादा गिरावट होने का था, कम गिरावट हुई है। लेकिन सबसे बड़ा सरप्राइज अगर देखने मिला है ना कहीं तो वो है मार्जिन और कंपनी के मुनाफे में। मार्जिन देखिए साढ़े चार परसेंट से बढ़ के सीधे पंद्रह परसेंट पे आए हैं। देखिए इसमें दो तीन चीज़ें हैं, एक तो लो बेस का इंपैक्ट देखने मिला और दूसरा ये जितनी भी सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है इन्होंने लगातार क्वार्टर ऑन क्वार्टर, अगर आप देखें क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो दूर की बात कर रहा हूं मैं, कभी-कभी तो दिन ऐसे आ गया था कि हफ्ते दर हफ्ते ये कंपनियां जो है वो प्राइस हाइक ले रही थी।
हम्म।
दरअसल इनको एंटिसिपेशन था कि अप्रैल में जो नेचुरल गैस है उसके दाम बढ़ेंगे और उसके पहले इन्होंने प्राइस हाइक लेना शुरू कर दिया था। तो काफ़ी हद तक जो प्राइस हाइक ली थी उसका फायदा जो है इन कंपनियों को मिला। सीएनजी में इन कंपनियों ने प्राइस हाइक ली, पीएनजी में इन कंपनियों ने प्राइस हाइक ली, उसका बड़ा फायदा मिला और इसके लिए मार्जिन जो है वो टर्न अराउंड होते हुए नजर आए हैं इस क्वार्टर में। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि प्राइस हाइक इन्होंने तो ले ली और काफ़ी हद तक इन्होंने फ्यूचर प्राइस को एक्सपेक्ट करते हुए, एंटिसिपेट करते हुए पहले ही प्राइस हाइक ले ली थी, तो उसका फ़ायदा पहले क्वार्टर में तो मिल गया, लेकिन क्या इस क्वार्टर में अब मिलेगा?
हम्म।
इसके लिए आपने देखा कि नतीजे आने के बाद भी किसी भी बड़े दिग्गज ब्रोकिंग हाउसेस ने इनको अपग्रेड नहीं किया। तीनों की तो ना आप सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी निकाल के देख लीजिए, मार्जिन सबके बीट थे, लेकिन उसके बाद भी कोई बड़ा अपग्रेड जो है वो इन कंपनियों पे नहीं आया। जो एंटिसिपेशन में प्राइस हाइक किए थे उसके चलते पिछला क्वार्टर तो अच्छा हो गया, लेकिन आने वाले क्वार्टर्स में अब क्या होगा ना, ये सबसे बड़ा सवाल।
हम्म। ये सवालिया निशान है। वैसे गैस की प्राइसेस हैं, they are not going to settle out so soon, क्योंकि हम देख रहे हैं अभी भी किल्लत बनी हुई है, सिचुएशन में किसी तरह का सुधार नहीं है।
हम्म, राइट।
लेकिन सेठी सर से ही जान लेते हैं, सर क्या करें, ये एक सवालिया निशान खड़ा कर देता है कि क्या आगे अच्छा प्रदर्शन रहेगा, आपकी क्या सलाह होगी सर?
नहीं, बिल्कुल नया <clears throat> मेरा भी यही मानना है, जैसे वरुण ने भी बताया कि जिस तरह का परफॉर्मेंस अभी इस क्वार्टर में रहा उसको रिपीट करना तो मुश्किल होगा, मतलब अगर नामुमकिन नहीं तो मुश्किल, मुश्किल तो जरूर होगा। और इस क्वार्टर में हमने देखा एक तो इन्होंने थोड़ा प्रोडक्ट मिक्स चेंज किया, सीएनजी की तरफ ज्यादा ध्यान था और वो हाई मार्जिन बिजनेस है तो उसका फायदा हुआ इनको, प्राइस हाइक्स रेगुलर इंटरवल पे लिया तो उसका फायदा हुआ, but the performance I don't think will be repeated. तो मेरी राय में करंट लेवल्स पे होल्ड ही करना है, फ्रेश खरीदारी की सलाह नहीं है और मेरा इसमें टारगेट है साढ़े छह सौ रुपए का।
ओके, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और एक और कमोडिटी लिंक्ड स्टॉक की हम बात करते हैं जो है कॉटन से जुड़ी हुई। कॉटन की कीमतों में भी हमने रिकॉर्ड स्तर के प्राइसेस बनते हुए देखे हैं और इसका फायदा मिला है सियाराम सिल्क को। नंबर्स कैसे रहे हैं और आगे कैसे प्रोस्पेक्ट्स बनते दिख रहे हैं, बताएंगे कुशल।
बिल्कुल नेहा, आप देखिए यहाँ पर टेक्सटाइल स्पेस लगातार हमारी फोकस लिस्ट में बना हुआ है और क्लियर कट ये पूरा का पूरा सेक्टर या स्पेस आप कहेंगे ना तो जनवरी से काफ़ी ज़्यादा बजिंग रहा है और इसकी वजह आपने बता ही दिया कि कॉटन की कीमतों में उछाल रहा है, बट लार्जली आप देखिए यहाँ पर बहुत सारी कम कंपनियाँ ऐसी है जिसमें वाई ओ वाई और क्यू ओ क्यू आधार पर आपको परफॉर्मेंस हर एक पैरामीटर पर अच्छा देखने को मिला है। तो मार्जिन्स के लिहाज से कंपनी ने ऑलमोस्ट तीन परसेंट की मार्जिन्स गेन्स की है सालाना आधार पर और साथ ही कंपनी का जो कामकाजी मुनाफा है वो ऑलमोस्ट जो है अस्सी करोड़ से बढ़कर एक सौ बीस करोड़ पर हो गया है। तो सिग्निफिकेंट स्पाइक वहां पर भी आता हुआ दिखा है। कंपनी के दोनों सेगमेंट जो कि फैब्रिक और अपैरल है वहां पर ज़बरदस्त डिमांड रही थी और इसी वजह से कंपनी की टॉप लाइन में चौबीस परसेंट की ग्रोथ हमें देखने को मिली है। तो बढ़िया मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है कंपनी की और आगे चलकर भी जो डिमांड स्ट्रक्चर दिख रहे हैं और जो मार्जिन एक्सपेंशन की ये बात कर रहे हैं, प्राइस रियलाइजेशन भी अच्छी उनकी होने की एक्सपेक्टेशन है। तो आगे का आउटलुक भी स्ट्रांग है और नंबर्स तो अभी अच्छे थे ही।
ओके सेठी सर, क्या राय होगी सियाराम सिल्क?
देखिए नेहा, ये मेरा एक पसंदीदा सेक्टर रहा है। पिछले कुछ क्वार्टर्स से मैंने कई बार लगातार कई सेगमेंट्स में टेक्सटाइल stocks को रिकमेंड किया और ये भी एक पसंदीदा स्टॉक रहा। और इसके अलावा कई सारे स्टॉक जैसे आपके केपीआर मिल्स है, अंबिका कॉटन है, फिर इंडो काउंट है, गोकुलदास एक्सपोर्ट, सबको रिकमेंड किया हुआ। मुझे ये स्टॉक पसंद आता है और ये जो नतीजे है इस बार डेफिनेटली बहुत अच्छे नतीजे थे और मेनली कॉस्ट कंट्रोल और पॉजिटिव ऑपरेटिंग लेवरेज का फायदा मिला है। फिर अब कॉटन प्राइसेस भी काफी कम हो रहे हैं तो उसका भी एक फायदा मिलना है। आज भी ये सब stocks अच्छा कर रहे हैं। तो ऑल इन ऑल इस स्टॉक में करंट लेवल्स पे होल्ड तो करना ही है, कोई भी गिरावट आती है तो वहां पे खरीदारी करने की सलाह है और मेरा एक साल में इसमें टारगेट है सात सौ रुपए का।
Point taken. चलिए, and last but not the least, Cummins भी हमारे रेडार पर है। हैवी इंजीनियरिंग फर्म, कैसा रहा है प्रदर्शन, कैसे रहे हैं महत्वपूर्ण ऐलान? आशीष जरा बताइए।
देखिए, ये तिमाही इनके लिए डबल ट्रबल वाली थी क्योंकि इनपुट कॉस्ट लगातार बढ़ रहा था, लेकिन सप्लाई चेन की भी जो दिक्कतें हैं वो भी अभी तक पूरी तरीके से सॉल्व नहीं है।
हम्म हम्म
लेकिन इसके बाद भी देखें तो मार्जिन्स लगभग बरकरार थे, 13.4% से बढ़कर 13.8 यानी 14% के मार्जिन्स मान लीजिए, और मुनाफे में भी महज 2% की ग्रोथ नजर आई, लेकिन टॉप लाइन ग्रो की है, 20% का इजाफा यहाँ पर देखने को मिला। अब धीरे धीरे जैसे सिचुएशन नॉर्मलाइज हो रही है, माना जा रहा है कि आगे जाकर इनका प्रदर्शन जो है और बढ़िया हो सकता है।
ओके, चलिए, तो प्रदर्शन कुछ बेहतर रहने की संभावनाएं दिख रही हैं। सेठी सर, आपका क्या मानना है और सलाह क्या होगी स्टॉक पे?
ये भी एक जबरदस्त कंपनी है और इसके भी जो नतीजे थे, नतीजे बहुत ही दमदार और उसका मेन कारण था एक तो कॉस्ट रैशनलाइजेशन, दूसरा बेटर प्रोडक्ट मिक्स और तीसरा डोमेस्टिक मार्केट में इनके प्रोडक्ट्स की डिमांड काफी अच्छी थी। हालांकि एक्सपोर्ट में थोड़ा इनको दिक्कतें जरूर हुई है, बट ऑल इन ऑल एक बहुत अच्छी क्वालिटी का स्टॉक है। मुझे लगता है इन लेवल्स पे होल्ड तो करना है, गिरावट का इंतजार करना चाहिए फ्रेश खरीदारी के लिए। मेरा इसमें लॉन्ग टर्म टारगेट है ग्यारह सौ पचहत्तर।
पॉइंट टेकन। चलिए, तो हमने हमारी खास पेशकश के जरिए आप सबको ये बताया कि कौन से हैं वो स्पेशल नौ stocks जिन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन दिखाया है। पूरा रिपोर्ट कार्ड हमारी रिसर्च टीम ने इफेक्टिवली रखा आपके सामने। सेठी सर ने बताया कि अब आपको उसमें क्या रणनीति अपनानी है। So Sethi sir, thank you so much हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसके अलावा Varun, Kushal, Ashish, thank you so much हमारे साथ जुड़ने के लिए और बताने के लिए कि कैसा परफॉर्मेंस इन सब की तरफ से देखने को मिला है। तो रिपोर्ट कार्ड मुनाफे का गार्ड हमारी खास पेशकश में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।